नमस्कार सर जी, यह एक प्लाईवुड का टावर टाइप्स होम थिएटर है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसमें यह हाफ डेड प्रॉब्लम आया था। जैसा कि यह हम इसको ऑन करते हैं तो इसमें ढक करके ऑन होने का सिग्नल तो मिलता था, लेकिन यह डिस्प्ले पर कुछ भी प्रकार के लाइट शो नहीं होते थे, ठीक है। तो हमने इसे खोल दिया है कंप्लीट। अब यहाँ डायरेक्ट देखते हैं कि किसी प्रकार से कोई शॉर्टिंग है या नहीं। एक बार ऑन करके देखते हैं। ये देखिए, हमने इस सारे स्क्रू को खोल करके इसके अंदर साइड के वायरिंग वगैरह को देख लिया है। उधर कोई समस्या नहीं मिला हमें। तभी यह फ्रंट साइड के सभी स्क्रू वगैरह सभी को खोल करके आपको इसका डायरेक्ट फॉल्ट के पोजीशन पर लेके जाते हैं। आप ध्यान से देखिए, अगर आप इस प्रकार के काम में रुचि रखते हैं तो ये देख देख सकते हैं आप। जैसा कि हमने इसका पैनल जो है खोल दिया है। अब इस पैनल पर आने वाला सप्लाई जो कि मेन सप्लाई होता है इस पैनल को चलाने के लिए, फाइव वोल्टेज जो कि आता है बन के ब्रिज रेक्टिफायर सेक्शन से, फिल्टर कैपेसिटर से होते हुए, ठीक है, यहाँ तक मतलब रेगुलेट हो करके फाइव वोल्टेज आता है, ठीक है। इस यूएसबी सर्किट यह जो प्लेट लगा हुआ है इसको चलाने के लिए फाइव वोल्टेज का जो पॉइंट होता है यहाँ पे, हम यहाँ पे मल्टीमीटर से रीडिंग चेक करते हैं तो हमें यहाँ पे फाइव वोल्टेज रीडिंग पर्याप्त मिल रहा है, ठीक है। लेकिन फिर भी यह जो किट है यह डिस्प्ले को ऑन नहीं कर रहा है। तो इसका शॉर्टकट सॉल्यूशन यह है कि हम यहाँ पे इसे डिस्कनेक्ट करते हुए इसका यह जो पॉइंट है यहाँ पे देखते हैं क्या प्रॉपर फाइव वोल्टेज इसमें दे रहा है। तो इसमें फाइव वोल्टेज प्रॉपर आ रहे हैं, ठीक है। किसी भी प्रकार से इसमें फ्लक्चुएशन नहीं है या हमें कम ज़्यादा भी नहीं लग रहा है। तो इस प्रकार का यह एक कार्ड मिल जाता है, यूएसबी कार्ड, ठीक है, जो कि इसमें एक सेंसर और एक रिमोट के साथ में आते हैं। इस प्रकार के जो पार्ट्स होते हैं, ठीक है। तो हम इसकी जगह पे यह छोटा सा ब्लूटूथ किट इसमें इंस्टॉल करेंगे, करके देखेंगे क्या यह सक्सेस होता है, क्या यह प्रॉपर तरीक़ा से इस टावर टाइप्स इस वूफर में काम आ पाता है। देखते रहिए।
तो ये देखिए, हमने इसके फाइव वोल्टेज की सप्लाई जो इसमें हमें मिल रहे थे उसे इस किट पर हमने सप्लाई दिया तो यह इसका डिस्प्ले ऑन हो चुका है, ठीक है। लेकिन इसके बाकी सारे कनेक्शन जो हैं इसमें मैच कराना इसका मेन दिक्कत वाला काम होता है, ठीक है। तो यह सबको ध्यान में रखते हुए इसका जो इसमें डाटा डेटा रीडिंग दिया रहता है उसके हिसाब से इसके सारे कनेक्शन को हम इसमें करेंगे। और जैसा कि हम देख पा रहे हैं इसके सारे जो यह कनेक्शन है यह लगभग लगभग कुछ मैच हो रहे हैं और कुछ में अनमैचिंग टाइप से लग रहा है। जैसा कि यहाँ पे एक माइक के लिए जैक दिया है इसमें, ठीक है। और यहाँ माइक के जैक वाले ऑप्शन पर कुछ भी सॉकेट जैक नहीं लगा हुआ है। तो यह ऑक्स इनपुट के साइड में ही मार्क्स माइक के लिए दिया गया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसका जो माइक जैक है उसे इसमें निकाल करके लगा देंगे और इसके सारे कनेक्शन को कंप्लीट करके इसे एक बार आपको दिखाएंगे ऑन करके, ठीक है। तो ये देखिए, हमने अभी कुछ ही कनेक्शन इसके किए हैं, जैसे कि ऑक्स इनपुट वाला कनेक्शन और इसके यूएसबी पोर्ट वगैरह के।
Bluetooth mode.
तो यह प्रॉपर तरीक़ा से ऑन हो रहा है और इसमें साउंड भी आ रहे हैं स्पीकर पे। तो इसके सारे कनेक्शन को कंप्लीट करके आपको इसका साउंड ही सुनाते हैं। यह किट इसमें प्रॉपर तरीक़ा से मैच हो चुका है। अभी आप इसका साउंड ही सुन सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करके दोस्तों में शेयर कर दें, ताकि इस प्रकार के समस्या का समाधान उसे भी आसानी से समझ में आए और बना सके।
DJ DJ DJ.